हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बजट के बारे में। इस बार यानी 2024 का बजट अभी वर्तमान में फाइनेंस मिनिस्टर यानी वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के द्वारा पेश किया गया। ये बजट इस बार का अंतरिम बजट माना जाएगा। अब इस लेसन में हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे हम लोग अंतरिम बजट होता क्या है, उसके साथ साथ हम लोग डिस्कस करेंगे भी कि Union Budget जो होता है वो क्या होता है। फिर हम लोग तीसरा सेक्शन में देखेंगे कि आखिर अंतरिम बजट Union Budget से किस प्रकार डिफरेंट होता है, और ये दोनों को लेकर यानी अंतरिम बजट और Union Budget को लेकर हमारा संविधान में क्या प्रोविजंस हैं, क्या प्रावधान, तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि क्या होता है ये अंतरिम बजट, कब किया जाता है इसको पेश और कैसे ये आम बजट से अलग है। तो इसके कुछ पॉइंट्स पे, कुछ बिंदुओं पे हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। अंतरिम बजट दो स्थिति में पेश किया जाता है। पहला, जब सरकार के पास पूर्ण या आम बजट पेश करने का समय नहीं है, यानी अंतरिम बजट का पेश करने का सबसे पहला जो है वो है कि उसके पास पूर्ण बजट पेश करने का समय नहीं है। दूसरा, या तो वो तुरंत लोकसभा चुनाव होने वाला है, तो जब लोकसभा चुनाव होने वाला है तो आप पूरा साल का बजट बना रहे हैं, लेकिन एक दो महीना में लोकसभा चुनाव होने वाला है, तो ये तो आपके अनुसार से बजट तो चलेगा नहीं। फिर जो नया अगर जीतने के बाद में अगर मान लीजिए कि ओपोजिशन जो है वो सत्ता में आती है तो अपने हिसाब से बजट बनाएगी। इस वजह से इसी को ध्यान में रखते हुए अंतरिम बजट का प्रावधान डाला गया है। यानी अंतरिम बजट बनाने का दो स्थिति है। पहला कि या तो सरकार के पास पूर्ण या आम बजट पेश करने का समय नहीं है, या फिर तुरंत उसका लोकसभा चुनाव होने वाला है। तो ये दोनों स्थिति में पेश करता है। नेक्स्ट हम लोग देखें, इस बार का जो बजट है वो अंतरिम बजट इसलिए होगा क्योंकि सरकार को कुछ महीने बाद में चुनाव में जाना है, तो ये सेकंड ऑप्शन इस बार फिट बैठ रहा है। नेक्स्ट में है, दोनों ही स्थिति में सरकार नए कारोबारी साल के जो बचा हुआ महीना होता है उसके लिए भी खर्च होता है, तो उसके खर्च का एक अनुमति जो है वो संसद से लिया जाता है। मान लीजिए कि हमारा अभी इस साल का भी जो फाइनेंशियल ईयर बचा हुआ है, यानी मार्च तक हमारा बचा हुआ है, तो जनवरी जो है तो जनवरी एंड हो गया, तो फरवरी मार्च ये दो महीना का तो हमारे पास इस फाइनेंशियल ईयर के लिए तो हमको बजट चाहिए ही। उसके बाद ही मार्च के बाद में चूंकि जून में हो सकता है इसका सरकार का नया गठन हो, उसके बाद का जो स्थिति होगा, लेकिन अभी हमको कुछ महीने का जब तक के चुनाव का निर्णय हो तब तक हमारा जो बजट है वो तो लेना ही होगा, उसका खर्च तो चलाना ही होगा ताकि किसी प्रकार के सरकार के द्वारा जो कार्य है वो प्रभावित नहीं हो। तो ऐसी दोनों स्थिति में सरकार क्या करती है कि नए कारोबारी साल यानी नया फाइनेंशियल ईयर की बात किया जा रहा है, तो नया फाइनेंशियल ईयर के बचा हुआ जो महीना है उसमें खर्च की अनुमति संसद से लेती है। तो इस बार का जो अनुमति लिया गया है वो 31 मार्च तक का लिया गया है।
2024 तक का। परंपरा के मुताबिक चुनाव के बाद में बनने वाली नई सरकार पूरी तरह से पूर्ण बजट वो पेश करेगी। यह ऐसा छठा मौका है जब वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी बजट पेश करेंगे। और निर्मला सीतारमन जी के द्वारा ये उनका पहला अंतरिम बजट होगा। 2023-24 का बजट जो सरकार ने पेश किया था, उसके ज़रिए सिर्फ़ 31 मार्च 2024 तक का होने वाला खर्च की अनुमति ली गई थी। लेकिन चूँकि चुनाव अप्रैल मई में होने की संभावना है, ऐसे में नई सरकार बनने और नया बजट पेश होते होते जुलाई का महीना आ जाएगा। तो अंतरिम बजट आम बजट से छोटा होता है क्योंकि इसमें नई सरकार का गठन उस समय तक, जब तक नया सरकार आ नहीं जाता, तब तक जो हमारा राजस्व का व्यय होता है उसका अनुमान को प्रस्तुत किया जाता है ताकि मार्केट में भरोसा बना रहे। ऐसा नहीं कि सरकार अगर बदल जाएगी तो बहुत ज़्यादा अफरा तफरी मच जाएगा। तो एक जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनका विश्वास बना रहे कि सरकार में कुछ बहुत ज़्यादा उथल पुथल नहीं होने वाली, चाहे ये सरकार बने चाहे वो सरकार बने, हमारा ये बजट चलता रहेगा। यानी इसको हम लोग सिंपल कह सकते हैं कि हमारा 31 मार्च 2024 तक का ये हमारे पास इतना बजट है, क्योंकि 2023-24 का बजट में ही 31 मार्च 2024 तक का है। उसके बाद हम लोग अगर एक अप्रैल से काउंट करेंगे तो एक अप्रैल से अगर हम लोग काउंट करते हैं तो ये जून जुलाई तक चल सकता है। तो यहाँ से चार महीना तक का हमको जो है बजट हमको बनाना होगा ताकि नया सरकार के गठन तक खर्च को मेंटेन किया जा सके और मार्केट में निवेशकों का भरोसा बना रहे। तो हम लोग कह सकते हैं कि अप्रैल से जुलाई यानी चार महीने में जो खर्चा होता है उसकी अनुमति इस बार जो है अंतरिम बजट के ज़रिए ली जाएगी। ये बजट तब तक लागू रहता है जब तक कि नई सरकार अपना नया पूर्ण बजट पेश नहीं कर देती है। तो अंतिम बजट से संबंधित जो 10-12 पॉइंट जो फोर्डर पॉइंट्स हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सबसे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि अंतिम बजट होता क्या है। कुछ डिफरेंसेस हम लोग देख लेते हैं। अंतिम बजट संसद में बिना किसी चर्चा के पेश किया जाता है और इसलिए उसे वोट ऑन अकाउंट कहा जाता है। वोट ऑन अकाउंट का मतलब हो गया कि हम लोग कुछ पैसे को हम लोग चाहते हैं कि ऐसे अकाउंट में डाल दिया जाए जिससे कि जो बचा हुआ महीना है नए सरकार के गठन तक का जो खर्चा है वो चलता रहे और इसके लिए ना इस किसी को रखा गया ना वोट ऑन अकाउंट। अब हम लोग देखते हैं कि आखिर ये दोनों में डिफरेंसेज क्या है, पूर्ण बजट और अंतरिम बजट। तो पूर्ण बजट जो होता है वो केंद्रीय बजट केंद्र सरकार द्वारा संसद में प्रस्तुत किया जाने वाला एक वार्षिक बजट है, जबकि अंतरिम बजट आम चुनाव से ठीक पहले पेश किया जाता है जनरली। Union budget लोकसभा में पूरी चर्चा के बाद पारित किया जाता है, लेकिन अंतरिम बजट संसद में बिना किसी चर्चा के पेश किया जाता है, जिसे हम लोग कहते हैं vote on account, vote on the account हम लोग कहते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा कि अंतरिम बजट संसद में बिना किसी चर्चा को पेश किया जाता है, उसी को कहते हैं वोट ऑन अकाउंट।
नेक्स्ट हम लोग देखें डिफरेंसेज। केंद्रीय बजट में पिछले वित्त वर्ष के आधार पर आय और व्यय का विवरण विस्तार से दिया जाता है, जबकि अंतरिम बजट में पिछले वित्त वर्ष के आय और व्यय का एक सामान्य विवरण पेश किया जाता है और ये केवल सरकार की आवश्यक सेवाओं को जारी रखने के लिए किया जाता है। केंद्रीय बजट यानी हम लोग पूर्ण बजट की बात करें तो केंद्रीय बजट हमेशा एक पूरे किसी वित्त वर्ष के लिए पेश किया जाता है, जबकि अंतरिम बजट में किसी भी प्रकार की नई योजनाओं को घोषणा नहीं किया जाता है। केंद्रीय बजट में सरकार की ओर से कई नई योजनाओं की घोषणा भी होती है, लेकिन अंतरिम बजट में किसी प्रकार की नई योजनाओं की घोषणा नहीं है। अंतरिम बजट चुनावी वर्ष के दौरान वित्त वर्ष के लिए तीन से चार महीने की अवधि के लिए खर्च का पेश किया जाता है, जबकि केंद्रीय बजट जो होता है पूरा एक साल को होता है। केंद्रीय बजट के दो अलग अलग भाग होते हैं, इसमें से एक सरकार के खर्चों के बारे में होता है और दूसरा भाग जो होता है सरकार द्वारा जो विभिन्न उपाय किया जाता है और जो विभिन्न माध्यम से जो धन जुटाने का जो योजना होता है उस पर आधारित होता है। अंतिम बजट में सरकार के आय के स्रोत को डिटेल्स नहीं दी जाती है। इससे अगली सरकार के गठन से पहले के लिए सरकार के लिए जो जरूरी खर्च है सिर्फ उसी को पेश किया जाता है। लास्ट हम लोग देखें तो पूर्ण बजट संसद में बहुमत प्राप्त सरकार द्वारा पेश किया जाता है, जबकि अंतरिम बजट अगले लोकसभा चुनाव और पिछली लोकसभा की समाप्ति के वर्ष पेश किया जाता है। तो ये बेसिक जो डिफरेंसेज है ये पूर्ण बजट और अंतरिम बजट का, इसको आप लोग माइंड में रख लीजिएगा। इसको हम लोग व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दें, टेलीग्राम पेज है वहां पे भी आपको साथ ये पीडीएफ शेयर कर दिया जाएगा। अब हम लोग इसको लेकर देखते हैं कि संवैधानिक प्रावधान क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या है। देखिए वोट ऑन अकाउंट जिसके बारे में हम लोग बात किए कि वोट ऑन अकाउंट क्या होता है, दरअसल इसमें किसी प्रकार का बहस नहीं होता है, इसको जो पेश किया जाता है उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। तो वोट ऑन अकाउंट हुआ। इस संविधान का अनुच्छेद 116, ये आर्टिकल आपको ध्यान रखना है। संविधान के अनुच्छेद 116 के तहत सरकार को अग्रिम आवंटन को दर्शाता है, जो कि विशेष रूप से सरकार के अल्पकालिक, अल्पकालिक में हम लोग कैसे इस बार का देख रहे हैं तीन चार महीना यानी जुलाई में अगर इसका फाइनल नया सरकार बनती है तो उसी समय तक का ये खर्च को ये आकलन किया गया है। तो विशेष रूप से के, सरकार के अल्पकालिक व्यय आवश्यकताओं को परिभाषित करता है। वोट ऑन अकाउंट जब नया वित्तीय वर्ष शुरू होगा तो सरकार को समेकित निधि से कोई भी पैसा खर्च करने की अनुमति देता है। तो ये जब नया वित्तीय वर्ष शुरू होगा उसके बाद यानी एक अप्रैल से, एक अप्रैल से तब तक ये चलेगा जब तक कि हमारा नया सरकार का गठन नहीं हो जाए, जो कि हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि जून जुलाई तक जो फाइनली अगर देखा जाए तो जुलाई तक सरकार का गठन हो जाएगा, चाहे पक्ष आए विपक्ष आए या फिर कोई भी पार्टी आए। तो ये हो गया हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जो है वोट ऑन अकाउंट के लिए, वो है आर्टिकल 116, ये ध्यान में रखिएगा। दूसरा अगर हम लोग बात करें तो Union Budget को भी हमारा संवैधानिक प्रावधान है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन उसमें है, उसके लिए आर्टिकल 112 यानी 112। इसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है कि जो आर्टिकल 112 है इंडियन Constitution में, उसमें union budget of a year जिसको कि नाम रखा गया है, जो Constitution वो है एनुअल फाइनेंशियल statement.
एनुअल फाइनेंशियल statement है, ये स्टेटमेंट होता है जो कि एक स, एक साल के एक पर्टिकुलर खास ईयर के लिए एक एस्टिमेट किया जाता है कि कितना रिसीट हुआ, कितना हमको पैसा आया और कितना expenditure हुआ सरकार का। उसी को आकलन करने के लिए उसी का नाम रखा गया है हमारा आर्टिकल 112 में, वो है एनुअल फाइनेंस statement, जिसको हम लोग बजट कहते हैं। Union Budget जो है अकाउंट रखती है गवर्नमेंट का फाइनेंस का एक फिस्कल ईयर के लिए, और ये रन करता है जो साल होता है 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक, ये हमारा फाइनेंशियल ईयर होता है, एक वित्तीय वर्ष जिसको कहते हैं। Union Budget है, इसको दो भाग में कैटेगराइज किया जाता है, Revenue Budget और Capital Budget. तो Union Budget के बारे में हम लोग और भी चीज़ें हम लोग डिटेल में हम लोग अगला लेसन में हम लोग आगे की चीज़ों में हम लोग डिस्कस करेंगे। हम लोग मुख्य रूप से इस बार अंतरिम बजट के बारे में समझे, Union Budget के बारे में समझे, दोनों को डिफरेंसेज को समझे और साथ साथ जो हमारा Constitution प्रोविजन है उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग समझे। तो हम लोग आगे के लेसन में हम लोग बात करेंगे अंतरिम बजट और उसका जो दो हम लोग भाग में डिवाइड किए, कैपिटल और Revenue Budget, ये दोनों के बारे में भी हम लोग समझेंगे। तो thank you, thanks for watching, keep watching.